मिडनाइट रॉबरी और डेलाइट रॉबरी में तो अब ये उस्ताद हो चुके हैं मुझे इसको घटना में नहीं मानता हूँ ये दुर घटना है और इस दुर घटना का बिगुल तो प्रदान मंत्री जी ने भोपाल में फूग दिया था सतर हजार करोड के गोटा ले गिनायते एंसीपी के अब क्या हुआ ना कि पहले लोग टैक्स हेवन ढूंडते थे विदेशों में अब तो दिन दिया लुपाद्य है मार्क पे टैक्स हेवन पड़ा हुआ है आओ सीधे हम मुझ में शामिल हो जाओ तो प्रधानमंत्री जी की वो बात थी ना जो विसल बजाया था उन्होंने की कोई ब्रस्टाचारी छोड़ा नहीं जाएगा तो संकेती ये था नहींतार्ती ये था कि हे एडी हे सीबिया हे आईटी उन सब को हमारे पास ले आओ वो धुल जाएंगे वो स्वच्छ हो जाएंगे गंगा जी में जाने की भी जरूरत नहीं तो एक तरह से विपक्ष मुक्त भारत जिसकी संकल्पना प्रधानमंत्री जी और कोई भी अथारिटेरियन लीडर करता है उस दिशा में प्रधानमंत्री जी ने कदम बढ़ा दिय हैं अब वो पुलिटिकल लड़ाई पुलिटिकली नहीं लड़ेंगे अब ये उनका उनकी स्ट्राटेजी हो गई है कि बढ़िया भाशंदो बरस्टा चार पे और एक हफते के अंदर जिन पर आरोप है उनको बीजेपी में शामिल कराओ और सामिली नहीं कराओ मंत्री बन करना ही होगा अभी तो तलवार लटक रही है एकनाथ शिंदे फैक्शन पे भी लेकिन उससे लार्जर कुष्चिन ये है वह कुष्चिन मॉरालिटी का पुलिटिकल मॉरालिटी का और मैं समझता हूं कि बर्तवान की भाजिबा ने पुलिटिकल मॉरालिटी के सवालों को डाल दिया है उनके लिए कुछ नहीं सकता चाहिए चुरी सरकार चुराने में माहिर है इदान सभा में एक सदस्व फिर भी सरकार बनेगी तो जाहिर तो और पे लोकतंत्र का इतना कुरूप और भद्धा मजाग हमने तो कभी नहीं देखा जाहिर है कि जब पार्टी में जाएंगे तो नरेंदर मोदी जी क्या लोजना करके थोड़े ही जाएंगे वो तो शर्तें पहले तई हो जाती है कि आप आओ मंत्री बनो उसके बाद प्रेस कांफरेंस में क्या बोलना है ये भी भाजयपा के हेड़कॉर्टर से आया था उस जैसा उद्धव जी के केस में मैंने कहा था कि आप विधायक सांसद ले जा सकते हो पाटी नहीं ले जा पाओगे मैं आज आपके समक्ष कह रहा हूं कि आप शरद पवार जी की पाटी के विधायक ले जा सकते हो सांसद ले जा सकते हो शरद पवार जी की पाटी को नहीं ल पर जाएंगे। अपनी जनता का अपमान करते हैं यह ज़्यादा महातुपूर्ण है बनिस्पत इसके कि प्रधार मंत्री जी तिबारा जीते हैं या नहीं क्योंकि कई बार होता है कि किसी की जीत में देश की हार भी हो जाती है। अलग-अलग हलकों से हम जानते हैं कि अपोजिशन यूनिटी में इस तरह के बयान आते रहेंगे। लेकिन लार्जर गोल जो है जिस लार्जर गोल के बारे मैं मंता जी बहुत स्पस्ट है। सारी पुलिटिकल पार्टीज पस्ट हैं। वो लार्जर गोल है प्रगतिशील एक प्रोग्रेसिफ अल्टरनेटिव देना। और मैं समझता हूं कि आने वाले दिनों में ये जो भी थोड़े बहुत बादल दिखते हैं वो छट जाएंगे। वैसी जी ने भी सवाथ खड़किया है। पुल पटेल पटना जाता हैं सरत पवाथ। अब देखिए ओवैसी जी के बयान को तो मैं इतर रखता हूं क्योंकि वो तो चित्वी मेरी पट्वी मेरी अंटा मेरे फलाने फलाने का उस तरह की राजनीच से मैं समझता हूं कि अगर हम निंदा करते हैं बीजेपी की डॉग विसल पालिटिक्स का उसके खिलाफ कर रहे हैं तो कहीं ने कहीं उसी डॉग विसल पालिटिक्स का दूसरा सुरूप ओवैसी साब लेके आते हैं। अब पता नहीं देखिए तीन इंजन के बाद तो बिमारी ही होती है मैंने तो देखा है आमत्वार पर ये डबल इंजन जिस महापुरुष्ट ने पहली बार प्रियोग किया तो उसके भी हमने नतीजे देखे अलग-अलग राजियों में कि जहां आपकी सरकार नहीं है वह प्रिपल इंजन में एक जो एकनाथ शिंदेजी वाला इंजन है वो कितने दिन रहेगा ये सवाल के गेरे में अर्विंद के जिवाल की बात कर लोगने नहीं का कि 36 गड़ को करप्शन के लिए जाना जागा कॉंग्रेस और बीजेपी दोनों वर्हों में लिकि यह वो अकस तरीका है लेकि उनिफर्म सीविल कोट के बारे मारे पार्टी के इस पस्टर आये है कि इसको डॉग वेसल पालिक्स मत पनाईए जब कॉस्ट्वेंट एसेमली में इस पे चर्चाव की गई थी तो कहा गया थै कि आभी इसको रोक दो इसको डार्यक्टिव प्रिंसिपल्स म के प्लस इसको लोग हिंदू मुसल्मान कोश्चन बनाते हैं यह ही नहीं आधिवासी अधिकारों की बात हैं उनकी परंपराओं उनकी रिती रिवाज की बात हैं हिंदू धर्म में शादी सेक्रामेंट इसलाम में कॉंट्रैक्ट और 371 का मामला है कुछ राज्यों का सिर्य यह बहुत विशद पहलू है जिस पहलू पर बिना सोचे समझे प्रधानमंत्री जी ने टिपनी कर दी लेकिन अपने ही लॉग कमिशन की रिपोर्ट का एक पन्ना नहीं पड़ा अगर प्रधानमंत्री जी पढ़ते या उनके सलाकार उनको पढ़ने की सलाह देते तो वो भ तेलांगना और आंधरा में कांगरेस एक समय बहुत मजबूत हुआ करते थी जब कमबाइन था तो जाहिरा अपने वो पोलिटिकल नेरेटिव को अगर लोगों तक ले जा पा रहे हैं और उसको ट्रेक्शन मिल रहा है तो हम शुक्कामनाय देते हैं